नमस्कार मित्रों, प्रस्तुत है कहानी अपना पराया, लेखक हरिशंकर परसाई। आप किस स्‍कूल में शिक्षक हैं? मैं लोकहितकारी विद्यालय में हूँ। क्यों, कुछ काम है क्या? हाँ, मेरे लड़के को स्‍कूल में भर्ती करना है। तो हमारे स्‍कूल में ही भर्ती करा दीजिए। पढ़ाई-वढ़ाई कैसी है? नंबर वन, बहुत अच्छे शिक्षक हैं, बहुत अच्छा वातावरण है, बहुत अच्छा स्‍कूल है। आपका बच्चा भी वहाँ पढ़ता होगा? जी नहीं, मेरा बच्चा तो आदर्श विद्यालय में पढ़ता है। व्यंग्य कहानी अफसर कवि। एक कवि थे। वे राज्य सरकार के अफसर भी थे। अफसर जब छुट्टी पर चला जाता तब वे कवि हो जाते और जब कवि छुट्टी पर चला जाता तब वे अफसर हो जाते। एक बार पुलिस की गोली चली और दस बारह लोग मारे गए। उनके भीतर का अफसर तब छुट्टी पर चला गया और कवि इस कांड से क्षुब्ध हुआ। उन्होंने एक कविता लिखी और छपवाई। कविता में इस कांड की और मुख्यमंत्री की निंदा की। किसी ने मुख्यमंत्री को यह कविता पढ़ा दी। अफसर तब तक छुट्टी से लौट कर आ गया। उसे मालूम हुआ तो वह घबराया और उसने कवि को छुट्टी पर भेज दिया। अफसर कवि ने एक प्रभावशाली नेता को पकड़ा, कहा, मुझे मुख्यमंत्री जी के पास ले चलिए, उनसे क्षमा दिला दीजिए। नेता उन्हें मुख्यमंत्री के पास ले गए। उन्होंने परिचय दिया ही था कि कवि ने मुख्यमंत्री के चरणों पर सिर रख दिया। मुख्यमंत्री ने कहा, यह वह कवि नहीं हो सकते जिन्होंने वह कविता लिखी है।